पास आए वो जैसे सद्यों से था रापता बिना किसी नाम के सालूत हे साथ पर फिर भी रह गई उनकी कहानी अधूरी तो हमारी स्पेशल स्टोरी में हम निकराए हैं आपके लिए पारस और माहिरा की हमारी अधूरी कहानी एक बॉस तेरा में दोनों की मुलाकात हुई सी आई बड़े बड़े इलजाम लगे घर में कई बार आपस में भेडे फिर भी हमेशा रहे साथ सीजन खतम होने के बाद भी एक दूसरे के हर सुक दुक में साथ रहे पारस और माहिरा कई म्यूजिक वीडियोस में भी साथ नजर आए दोनों ने कभी अपने रिष्टे को boyfriend girlfriend का नाम नहीं दिया पर कभी वो couple से भी कम नजर नहीं आए हमारे साथ exclusive interview में पारस माहिरा ने अपने सुहाने सफर को लेकर कहा था बिग बॉस के बाद जब हुआ जब हम फर्स तेम जब हमने इंट्रक्शिन किया तो मैंने इसको बोला कि मुझे अपना नंबर भेज नंबर भेज़ आई टोला कि मैं जा रहा हूं मुझसे शादी करोगे के लिए तो बोलती है all the best with your girls go ahead enjoy है ना ऐसे करके इसने मुझे बोला तो मैंने बोला ठीक है बही मैं जारू फिसके बार हमारी वीडियो कॉल हुई थी वह बड़ी वारल हुई थी वीडियो कॉल हमारी है ना कुछ तो more than 150K वीवर्स थे उस टाइम प दोनों की प्यार भरी नोग जोग चलती रही पर अब दोनों के रिष्टे में गहरी दरार पढ़ चुकी है मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक दोनों ने अपने रास्ते इस पेस्ट कर लिये हैं दोनों के मन में जग सुना सुना का सौंग बज रहा होगा माहिरा ने पारस को इंस्टा से अन फॉलो कर दिया है वही पारस ने टाइम्स आफ इंडिया को एक्स्लोजिव इंटर्व्यू में अपने ब्रेक अप को लेकर कहा एक बहुत ही बचकानी सी बात पर हमारा जगड़ा हुआ था जिसकी वज़ह से हमने एक हफ़ता बात नहीं की मुझे लगा था कि ऐसे जगड़े हमारे बीच होते ही रहते हैं बिक बॉस के घर में होते थे मुझे नहीं पता था हमारा जगडा ब्रिक अप तक आ जाएगा मैं अभी मुंबे शिफ्ट हुआ हूँ और सब सेटल होने के बाद मैं उसे जरूर कॉल करूंगा और सब क्लियर करूंगा यह temporary है हम जब मिलेंगे तब हसेंगे और शायद यह उसकी PR आक्टिविटी भी हो सकती है अब इनके बीच आखिरकार क्या माजरा है यह तो वाकि सोचने वाली बात है फिलहल के लिए इनकी कहानी पर अधूरा का स्टैंप लगाया गया है क्या कहना है आपका इस रिपोर्ट को लेकर बताईए हमें कॉमेंट सेक्शन में और ऐसी हित्ता सतरीन खबरों के लिए देखती रही है टेले मसाला